जय हिन दोस्तो मेरा नाम है जिलमिल और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंटरनाशनल सोलर अलाइंस के उपर काफी चर्चा में रहने के वज़े से यह हर तरह के कॉंपिटिटिव एक्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो आज की वीडियो में हम इंटरनाशनल सोलर अलाइंस के बारे में फिस्तार में पढ़ेंगे ये न्यूज में क्यों है ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि 2018 के मार्च महिने में इंटरनाशनल सोलर अलाइंस का पहला समिक जो है अब ये International Solar Alliance जो है उसकी स्थापना कब हुई थी इसका inauguration कब हुआ था इसका inauguration हुआ था during UN Climate Change Conference जो की पारिस में हुआ था और November 30, 2015 अब एक बहुत important बात है कि International Solar Alliance का main objective क्या है इसने एक target सेट किया हुआ है कि 2030 तक 1 terawatt of energy generate किया जाएगा ये करना क्यों जरूरी है क्योंकि इतनी तेजी से जो natural resources का depletion हो रहा है कि हमारे future generations के लिए energy resources रहेगी ही नहीं तो it is very important, it is the need of the hour to switch to alternative mode of energy alternative resources, alternative resources की तरफ जाना अभी बहुत ज़्यादा important हो चुका है क्योंकि इतनी तेजी से depletion हो रहा है तो इसलिए इसी उद्देश के साथ उन्होंने एक target set किया हुआ है कि 2030 तक 1 terawatt of energy generate किया जाएगा solar energy तो what is international solar alliance basically तो ये आप देख रहे हो topic of cancer और ये topic of capricorn ये दो lines के बीच में जो countries ले करती है उनको सबसे ज्यादा sunlight मिलता है क्योंकि उनका और sun का distance जो है वो सबसे कम है तो इसलिए उनको through the year सबसे ज्यादा sunlight मिलता है तो इसलिए international solar alliance क्या करती है कि इन सारे countries को एकत्रित करके unite करके उनकी solar energy को utilize करेगी for the betterment of the society और इसलिए solar energy को promote करेगी solar rich countries के जो solar power है उसको एकत्रित करके the idea is to form a coalition of solar resource rich countries to collaborate on addressing the identified gaps in their energy requirement through a common approach जैसे कि मैंने कहा यह total 121 countries है जो कि Tropic of Cancer और Tropic of Capricorn के बीच में लाइक करती है और जो कि international solar alliance का हिस्सा है लेकिन अभी तक signatory countries सिर्फ इतनी ही है तो signatory countries यानि के उन countries जिन्होंने अपना समर्थन पूरी तरह से दिया है जिर्में इंडिया भी एक नाम है वो है फ्रांच, औस्ट्रेलिया, बांगलादेश, उनाइटेड अरब अमिरेट्स, ब्राजिल, वेनिजोयला, स्रीलंका, एथरपिया, यमिन, फिजी, अलजेरिया, घना, एजिप, इंडिया, किरिबती, लिबिरिया, मदासागर, मलावी, माली, मौरिशिस, नेगर, नाइगर, पिरू, रुवांदा, सेनीजल, सेचिल, सुमेलिया, साउथ सुडन, एंड टैंजैनिया, ये सारी कंट्रीज ने अपना रिटन समर्थन दिया है, कि हम तुमारे साथ है, तो अब हम देखेंगे कि इंटरनाशनल सोलर अलाइंस और इंडिया का क्या रिष्ता है, ये रिष् करोगे, तो हम भी तुमारे पीचे-पीचे चल रहे हैं, हम भी 100 गिगावाट अव एनरजी तो प्रोड्यूस करेंगे ही करेंगे 2022 तक, हम तुमारे पीचे-पीचे हैं, तुम लोग करो काम, तो इंटरनाशनल सोलर अलाइंस जो फर्स इंटरनाशनल बॉडी है, जिसका सेक जेवाहलाल नहरू नाशनल सोलर मिशन जिसको नाशनल सोलर मिशन भी कहा जाता है, और जो इस्टाबलिश किया गया था जैनुरी 2010 में, जो जिसको रिनेम किया गया है बाद में, कि जेवाहलाल नहरू नाशनल सोलर मिशन, जिसका में एम था कि 13 फाइव यर प्लान के एंड में जो कि 2022 में होगा उस तक 20,000 मेगा वी अवट अगे हम ऐम ठाकी इनरजी और यह तीन फिर फेज में कुंडर्द हो ओसन जो की होगा 2010-2013 के पीच में इस दोरान 1000-2000 मेगा वृत अगे हम विदिध और फेज बाक Really और फाइनल फेज यानि कि फेज थ्री जो कि कंड़क्ट किया जाएगा 2017 से 22 के बीच में और इस दौरान यह जो पूरा प्रोजेक्ट है वा कम्प्लीश्ट हो जाएगा यानि कि 20,000 मेगावाट अफ एनर्जी प्रड्यूस किया जाएगा उसके बाद एक और स्कीम है जो है सोलर एनर्जी सबसीरी स्कीम इसके तहर जो भी लोग अपने रूफटॉप में सोलर पैनल्स इंस्टॉल करेंगे उनको गवर्मेंट की तरफ से कुछ एमाउंट मिलेगा कुछ सबसीरी मिलेगा और इससे सोलर पावर को प्रोमोट किया लिजेगा सोलर रूफटॉप सबसीडी स्कीम इस गौवर्मेंट अव इंडिया इनिशियेटिव तो प्रोमोट यूज उस ऑफ सोलर रूफटॉप इन्स्टॉप इंस्टॉल करेंगे अपने रूफ में उनको कुछ अमाउंट अफ सबसीडियस मिलेगा गवर्मेंट की तर जगा जगा हर स्टेट में डेवलप किया जाएगा उसमें इंफ्रस्टॉट्ट्टर्थ जो है वो अच्छे इच्छे बनाया जाएगे हाल ही में वर्ल का सबसे बड़ा सोलर पार्क जो है वो केनाटका में बनाया गया था MNRE has formed a scheme aiming to set solar parks in various states each of which is a capacity of 500 kilowatt the scheme proposes to offer financial support to the wider government to establish and facilitate infrastructure necessary for setting up of solar power plants जो शक्ति स्थाला जो की केरला में था और जो की वोल का सबसे बड़ा solar power plant था उसको स्थापित किया गया था उसको इसको इस्टाबिश किया गया था this was also a very standout move by Indian government और जो प्रमोट करता है solar energy को यह India के लिए need of the RQ है क्योंकि India जो है 58 gigawatt energy from renewable resources करती है जिसका मतलब अभी भी India जो है non-renewable resources पे बहुत ज़्यादा dependent है और अगर यह कम नहीं किया गया या renewable resources of energy का जो percentage है इसको बढ़ाया नहीं गया तो हमारी future generations पे बहुत ज़्यादा बिपत्ती आ सकती है तो इसलिए इंडिया बहुत ज़्यादा कोशिश करिये कि इसका जो percentage है 58 से 70, 80, 90 या फिर full percentage renewable resources of energy को contribute करें तो इसलिए इंडिया के लिए renewable resources of energy या alternative sources of energy तो को तक switch करना बहुत ज़्यादा important बन चुका है तो इसी के साथ साथ आज के लिए बस इतना ही कल फिर बिलेंगी कुछ नहे lectures के साथ Thank you